नमस्कार, मैं प्रिय रंजन और आज के इस एपिसोड में अगेन gtl infra stock को डिस्कस करेंगे। gtl infra इस समय एज एक्सपेक्टेड जो टेक्निकल ट्रेंड है वो देखेंगे इस स्टॉक में आउट परफॉर्म करते दिख रहा है और पिछले लगभग वन मंथ में देखेंगे तो स्टॉक में अच्छी खासी तेजी दिखी। पास्ट वन मंथ के ट्रेंड को एक बार देखेंगे तो इस स्टॉक में एक अच्छी खासी तेजी जो है पिछले कुछ दिनों में दिखा है। एपिसोड में आगे बढ़ें उससे पहले प्रीमियम टेलीग्राम को ज्वाइन करें, डिस्क्रिप्शन के लिंक से अकाउंट ओपन करें और वीडियो पसंद आए तो दोस्तों में जरूर शेयर करेंगे। वन रुपीज फिफ्टी पैसे से लेकर के स्टॉक ने टू रुपीज फोर्टी सिक्स पैसे के ट्रेंड पास्ट वन मंथ में दिखा है। अब यहाँ टू रुपीज सिक्सटी पैसा एक रेजिस्टेंस बनेगा और इस रेजिस्टेंस का ब्रेकआउट फोर रुपीज टू एट तक के लेवल्स दिखा सकता है। यहाँ जो ऑलरेडी इन्वेस्टेड हैं वो तो ठीक है, लेकिन जो फ्रेश बाइंग करेंगे उनको थोड़ा कॉशन होना चाहिए, उनको थोड़ा सावधान होना चाहिए। सबसे पहले यहाँ देखेंगे तो आज इस स्टॉक में लगभग 18 करोड़ का वॉल्यूम दिख रहा है। 10 करोड़ तो पेंडिंग बाइंग ही दिख रही है इस स्टॉक में खरीदारी के लिए। रिसेंट के अगर डिलीवरी को देखेंगे तो काफी बेटर डिलीवरी इस स्टॉक में जो है देखने को मिला। इवन हमने 98% तक की भी डिलीवरी इस स्टॉक में देखा और जो टेक्निकल ट्रेंड है वो ट्रेंड भी आप पाएंगे तो कंटिन्यूस बेटर कर रहा है। और मैंने कई बार इस बात को रिपीट करा है कि fundamentally there is no any news, this stock is directly related to the trend of market. अगर बाजार ट्रेंड दिख रहा है तो ये स्टॉक आउट परफॉर्म करेगा और अगर बाजार वीक दिख रहा है तो ये स्टॉक अंडर परफॉर्म करेगा। और ये कंसोलिडेट जोन था, जिस जोन में ये वाला जोन एक कंसोलिडेट जोन था जिसके बाद ब्रेकआउट करा। एक हडल जो है टू रुपीज सिक्सटी पैसे के आसपास दिखेगा और यहाँ से ब्रेकआउट पे फोर ट्वेंटी टू एट के लेवल्स भी दिख सकते हैं। ओवरऑल ट्रेंड स्ट्रांग है। पहली रैली टू सिक्सटी पे गया और ये पोटेंशियली मुझे लगता है कि फोर प्लस तक का रैली दिख सकता है। तो यही है कि क्वांटिटी लिमिटेड रखें, इस रैली को ट्रेंड करें। वीक हैंड ट्रेडर यहाँ एग्जिट हुआ, थोड़ा एग्जिट आपको टू एट्टी टू सिक्सटी पे दिखेगा और फिर ये ट्रेंड कंटिन्यू।